नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 19 जनवरी 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का है। आज का दिन जैसे चीज़ें चल रही हैं वैसे ही चलने दें। कुछ नया अगर प्लान करने की कोशिश कर रहे हैं तो विगत कई दिनों में जो आपकी प्लानिंग थी वो सक्सेसफुल रही है, उसी तरह से मोमेंटम को बनाए रखें, आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव भी अब ठीक होता हुआ नजर आएगा और नेगोशिएटिंग सिचुएशन में अगर आपकी परिस्थिति देखें तो काफ़ी प्रभावशाली होगी, चाहे वो नौकरी के संदर्भ में हो या कोई अगर विवाद हो रहा हो और उसमें अगर आप कोई नेगोशिएट करने वाले हों तो। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन आपकी परिस्थिति बिल्कुल पॉजिटिव रहेगी, मन आपका शांत रहेगा। लंबे समय से चल रहा कोई भी ऐसा तनाव जो आपको मानसिक रूप से कमजोर कर रहा था, अब उसका सोल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। कभी कभार ऐसा होता है कि आपके सामने वो सोल्यूशन होता है, वो आपके सामने परिस्थितियां इंटैक्ट हैं, अब आपको उसे एक्सप्लोर करने की कोशिश करनी चाहिए। सूझबूझ का परिचय दीजिए, अपने मन को शांत रखिए, सारे ऑप्शंस को रिव्यू करिए और आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कोई ना कोई पॉजिटिव रास्ता जरूर देख पाएंगे। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां मिथुन राशि वालों बिल्कुल अनुकूल रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा। साथ ही साथ आज के दिन आप और अपने आप और अपने परिवार के लिए आप कुछ ना कुछ नया क्रिएट कर पाएंगे। अब ये नया जो क्रिएशन है ये कुछ नया घर लेने से भी संबंध रख सकता है, प्रॉपर्टी नई खरीदने से भी संबंध रख सकता है, चेंज ऑफ सिटी भी हो सकता है, चेंज ऑफ कंट्री भी हो सकता है, चेंज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकता है, निजी व्यापार में कुछ ना कुछ एडिशंस भी हो सकते हैं। कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी आपके लिए इंडिकेटिव है अगर इन टोटलिटी हम सारी काम करने के बारे में सोचें या आज के दिन आपकी परिस्थितियां देखें। परिवार में भी कोई गेट टुगेदर हो सकता है जो आपके जीवन में चल रहा स्ट्रेस को बैलेंस करके जाएगा। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन की मैं परिस्थिति देखूं तो आज का दिन आपको पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाएगा। विगत कई दिनों से जिस परिस्थिति में आप जी रहे थे या जिस तरह के प्रयास आप कर रहे थे वो काबिले तारीफ है। आपकी सिचुएशंस पॉजिटिव हैं। मन को और स्ट्रांग रखिए और आगे बढ़ते चलिए, आपको सब तरफ से अपनी चीज़ों में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ अगर आप किसी आ, एक प्रोजेक्ट के पीछे लगे हुए हैं जहां पर आपको लगता है कि चाहे वो आपके निजी जीवन से ही वो काम क्यों ना रिलेट करता हो या कार्य क्षेत्र में स्थिरता का हो, दोनों में आज के दिन आपको सफलता के कुछ ना कुछ इंडिकेशंस देखने को मिलेंगे। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। आपके लिए सिंह राशि वालों परिस्थितियां बिल्कुल अनुकूल रहेंगी, मन आपका बिल्कुल शांत रहेगा, कॉन्फिडेंस से भरे रहेंगे, पराक्रम में वृद्धि रहेगी। कॉन्फिडेंस में इजाफा होने के कारण आज के दिन कुछ महत्वपूर्ण कार्य आप टेकअप कर पाएंगे। बिजनेस में अगर निजी व्यवसाय है आपका और एक्सपेंशन की तरफ अगर आप सोच रहे थे तो अब वो सिचुएशन या परिस्थिति आपके सामने आगे आने वाली है। साथ ही साथ आज के दिन आपको कोई महत्वपूर्ण राय किसी व्यक्ति विशेष के तरफ से मिल सकती है, अगर उसको आप अपने जीवन में इम्बाइब करेंगे तो देखेंगे आपके लिए पॉजिटिविटी और आ रही है।
बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए कुछ ना कुछ तनाव से भरा हो सकता है, खास तौर पे फर्स्ट हाफ के दौरान। सिचुएशंस को इंटैक्ट रखें, मन को बिल्कुल कंट्रोल में रखें, साथ ही साथ उन सभी नकारात्मक तथ्यों को, व्यक्ति विशेष को, अवस्थाओं को, सिचुएशंस को अपने जीवन से निकाल दें या इग्नोर करने की कोशिश करें जो आपको स्ट्रेसफुल सिचुएशन में या जोन में डालते हैं। साथ ही साथ आज के दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने की कोशिश करनी चाहिए। आज के दिन अपने मन को जितना शांत रखेंगे उतने तरीके से, उतने ही बेहतरीन तरीके से आप अपने जीवन में चल रही परिस्थिति का आकलन भी कर पाएंगे और उसके लिए सोल्यूशन की तरफ भी प्रेरित होंगे। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करते हुए कोई महत्वपूर्ण निर्णय आप अपने और अपने परिवार की पूर्ण स्थिरता के लिए ले सकते हैं। आज के दिन आप कोई महत्वपूर्ण डील को या कोई इंपॉर्टेंट डील को फाइनलाइज कर सकते हैं जो आपके रियल एस्टेट मैटर्स में हेल्प कर सकती है या आपके प्रॉपर्टी संबंधी मैटर्स, यानी कि अगर आप नई प्रॉपर्टी में निवेश करके या नए घर में मूव करना चाहते हैं या अपना घर सेल करना चाहते हैं, जिस भी इस तरह के कोई इशू से अगर आप जूझ रहे हैं तो आज के दिन आपको एक बेहतरीन डील मिल सकती है। परिवार के साथ स्थिरता बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में कोई नवीनतम अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करते हुए आपके लिए भी महत्वपूर्ण कोई सूचना, संकेत या अवसर लाकर सामने खड़ा कर सकता है, लेकिन आज के दिन आपकी स्टेट या मेंटल स्टेट में कहूं कंफ्यूज्ड बनी हुई है। तो आज के दिन अपने निर्णायक पक्ष को आपको थोड़ा सा बल देना है, मजबूत करना है, मजबूती के साथ खड़े रहना है और उसी में फिर एक बेस्ट ऑप्शन आपको लेना है। कार्य क्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण आज के दिन आपको काम मिल सकता है जो सेकंड हाफ के दौरान आपके लिए काफ़ी टायरिंग और टैक्सिंग या एग्जॉस्टिव हो सकता है। उसका दायरा भी बड़ा हो सकता है और वो टायरिंग भी हो सकता है। तो आपको आज के दिन कार्य क्षेत्र में प्राथमिकताओं को अलाइन करते हुए दिन को आज के दिन निभाने की या बिताने की कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। परिस्थितियां धनु राशि वालों आपके लिए बिल्कुल अनुकूल रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा। आज के दिन आपका उम्मीदों से या अवसरों से भरा हो सकता है। कार्य क्षेत्र में पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। लंबे समय से चल रहा कोई ऋण अगर हो तो वो भी अब साझा होता हुआ नजर आएगा, यानी कि रीपेमेंट कैपेसिटी बढ़ेगी। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं और ख़ास तौर पे अगर आप प्रॉपर्टी मैटर्स में या कुछ नया घर लेने की सोच रहे हैं तो आज के दिन आपके सामने एक महत्वपूर्ण डील आ सकती है। आज के दिन परिवार के द्वारा या परिवार के साथ बिताया गया समय या परिवार के सदस्यों को दी गई राय या परिवार के सदस्यों से ली गई राय आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण मानी जा सकती है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए।
आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी। मकर राशि वालों, मन आपका शांत रहेगा, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए, सकारात्मक बने रहिए, अपने सुचारू ढंग से जैसी आपने व्यवस्थाएं क्रिएट करी हैं, जिस तरह से आपकी लाइफ चल रही है वैसे ही चलने दें। कुछ खास आपको उसमें एफर्ट्स करने की ज़रूरत नहीं है। पॉजिटिविटी आपने ऑलरेडी अपने लिए इंडिकेट कर ली है, इसी तरह से चलते चलें। कुछ नयापन आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आप ऊर्जा से भरपूर अपने आप को पाएंगे। परिवार का सपोर्ट भी आपको निरंतर मिलता रहेगा। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। आपके लिए पॉजिटिविटी कुंभ राशि वालों बनी हुई है, मन आपका शांत है, विचारधाराएं आपकी प्रबल हैं। आपका आपके परिवार के प्रति जो रुझान, इंटरेस्ट या उत्तरदायित्व की पूर्ति करने का जो एक आपने निष्ठा है आपकी, या निष्ठावान जिस तरह से आप परिवार के प्रति समर्पित रहते हैं, आज उसमें थोड़ा सा इजाफा या बढ़ोतरी होते हुए देखेंगे। परिवार में कोई ना कोई गुड न्यूज़ आ सकती है, गेट टुगेदर हो सकते हैं, कोई छोटा मोटा जो भी अगर आप परिवार के साथ समय बिताएंगे तो अपने आप को और आप रेजुमिनेट कर पाएंगे और मजबूती के साथ क्वालिटी टाइम जो बिताया गया वो आपको और रेजुमिनेट करके और मेंटल चैलेंजेस को ओवरकम करने के लिए आपको आज के दिन आत्म प्रेरित करके जा सकता है। परिवार के साथ ट्रैवलिंग भी इंडिकेटिव है। सेकेंड हाफ के दौरान छोटी मोटी स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं हो सकती हैं, तो खान पान का नियंत्रण या उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस अनुकूल हैं मीन राशि वालों, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए, आगे बढ़ते चलिए, जिससे आप सब तरफ से अपने लिए कुछ ना कुछ क्रिएट कर पाएँ। अगर आप अपनी सिचुएशंस को पॉजिटिव रखेंगे, अपने मन को शांत रखेंगे, विचारधाराओं को प्रबल रखेंगे, अपने लिए टाइम निकाल पाएंगे और लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने के लिए कुछ ना कुछ जद्दोजहद या किसी एफर्ट्स में लगे रहेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी सिचुएशंस पॉजिटिव होंगी। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अगर कोई कोर्ट को कोर्ट केस में बदल चुका है और वहाँ पर आप फैसले का वेट कर रहे हैं या उसमें कोई नेगोशिएट करने की सोच रहे हैं या फैसला फैसला आपके पक्ष में आए उसके बारे में अगर आप निर्णय ले रहे हैं या सोच रहे हैं तो आज के दिन वो परिस्थिति आपके लिए सामने आती हुई आपको दिख सकती है। कार्य क्षेत्र में भी स्थिरता बनी रहेगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।